बॉलीवुड के सदाबाहर अभिनेता कहे जाने वाले देवानंद साहब का पिचानवेवां जन्मदिन है। उनका जन्म 26 सितंबर 1923 में हुआ था। आपको पता है कि अपने जमाने में देव साहब फैशन आइकन माने जाते थे। आपने उनके काले कोट को लेकर कई किस्से तो सुने ही होंगे, जिसके कारण वह हमेशा सुर्खियों में रहते थे। कहा जाता है कि देवानंद जब भी काला कोट पहनकर निकलते थे तो वे वास्तव में कहर बरपाते थे, जो कि उन समय एक ट्रेंड बन गया था। सफेद शर्ट के साथ काला कोट। लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब देवानंद को पब्लिक प्लेस में काला कोट पहनने पर बैन लगा दिया गया। कहा जाता है कि जब देवानंद काला कोट पहनकर निकलते थे तो लड़कियां उनके लिए कुछ भी कर गुजरने की कोशिश करती थी। आपको यह बात जानकर हैरानी होगी कि कई लड़कियों ने इस काले कोट के कारण सुसाइड करने की कोशिश भी की। शायद ही इतिहास में किसी अभिनेता के साथ ऐसा कुछ हुआ हो। देव साहब की एक झलक पाने के लिए क्या नहीं करती थी। देव साहब के काले कोट में लड़कियों की ऐसी दीवानगी देखकर कोर्ट को बीच में आना पड़ा। इस मामले को कोर्ट से बहुत ही गंभीर लिया और देव साहब को काला कोट पहनने पर बैन लगा दिया। ऐसा नहीं है कि आज के समय में सफेद शर्ट और काला कोट लोग पहनते नहीं है। आज भी सबसे ज्यादा यह स्टाइल ट्रेंड में रहती है, लेकिन माना जाता है कि जो स्टाइल देवानंद की थी शायद और कोई वैसा लगे। देवानंद ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत सन 1946 में फिल्म हम एक हैं से की। इस फिल्म में वो हीरो बनकर पर्दे पर आए, हालांकि फिल्म चल नहीं पाई। इसके बाद साल 1948 में आई जिदी, जिसने देव साहब को हिट बना दिया।